जय श्री महाकाल दोस्तों, हमारे एस्ट्रोलॉजी चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे मकर लगन के लिए अप्रैल 2020 का महीना कैसा रहेगा। तो अगर आपका मकर लगन है तो आपके फर्स्ट हाउस में 10 नंबर लिखा होगा, जैसे कि इस लगन कुंडली में लिखा है। और अगर आपकी मकर राशि है तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। वैसे अगर आप इस वीडियो को लगन के अनुसार देखेंगे तो आपको ज़्यादा सटीक रिजल्ट मिलेंगे। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं सबसे पहले जो अप्रैल 2020 के दौरान राशि परिवर्तन हो रहा है कुछ ग्रहों का उसकी, और उसके बाद हम इस कुंडली की बात करेंगे। तो बढ़ते हैं और सबसे पहले देखते हैं सूर्य को। सूर्य का जो गोचर है वो 13 अप्रैल तक मीन राशि में रहेगा। इसके बाद ये मेष में चले जाएंगे और वहाँ पर ये उच्च के हो जाएंगे। बुध का जो गोचर है वो 7 अप्रैल से 25 अप्रैल तक मीन राशि में रहेगा। बाद में ये भी मेष में चले जाएंगे और सूर्य के साथ गोचर करेंगे। शुक्र का जो गोचर है वो वृषभ राशि में रहने वाला है। मंगल का जो गोचर है वो मकर राशि में रहने वाला है। इसके अलावा शनि का गोचर मकर राशि में रहेगा ही और राहु मिथुन में रहेंगे, केतु रहेंगे धनु में और गुरु यहाँ पर मकर राशि में रहेंगे जो आपके लगन में रहेंगे और ये नीच के रहेंगे। तो इस प्रकार से जो ग्रहों की प्लेसमेंट है अप्रैल 2020 में वो रहेगी। और अब सबसे पहले देखते हैं यहाँ पे आपके लगन को, और लगन में तीन ग्रहों का गोचर हो रहा है, शनि, मंगल और गुरु का। शनि आपके लगन लॉर्ड हैं। लगन में शनि होने से और गुरु भी साथ होने से आप काफ़ी रिलीजियस होंगे इस समय में। इसके अलावा ये नीच के गुरु हैं तो आपका थोड़ा हेल्थ ख़राब कर सकते हैं और आपको काफ़ी रिलीजियस बना सकते हैं। वैसे आप हैं भी काफ़ी स्टिक हैं काफ़ी इस मामले में और थोड़ा जो है आप रिलीजियस ऑलरेडी हो सकते हैं। मकर लगन वाले थोड़े काफ़ी स्टिक होते हैं अपने रूल रेगुलेशन को लेके, अपने खुद के रूल्स खुद फॉलो करते हैं बनाकर। तो शनि का जो ये गोचर है आपके लगन में, ये आपको और भी ज़्यादा स्टिक बनाता है अपनी पर्सनल लाइफ को लेके और अपने पारिवारिक जीवन को लेकर भी। इसके साथ ही देखिए अब आपके लगन लॉर्ड का जो गोचर है वो आपके लगन में ही होगा, यानी शनि लगन में रहेंगे तो शनि का जो एस्पेक्ट है वो आपके थर्ड हाउस पे रहेगा। थर्ड हाउस पे होने से आपको थर्ड हाउस की चीज़ों को ये स्लो कर देंगे और आपको कम्युनिकेशन का भी इतना अच्छा लाभ नहीं मिलेगा। आपकी, आपके पड़ोसियों से और आपके छोटे भाई बहनों से आपका थोड़ा सा मनमुटाव रह सकता है। अगर आप किसी मीडिया के फील्ड में काम करते हैं तो थोड़ा सा आपको जो है ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है, या फिर आप ऐसा कोई काम करते हैं टीचिंग के फील्ड का या कोई और जहाँ पे आपको कम्युनिकेशन की ज़रूरत पड़ती हो तो आपको थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। और लगन की जो शनि है ये इतने अच्छे नहीं माने जाते, हालांकि अपनी खुद की राशि के शनि हैं तो आपको लाभ यहाँ पे ज़रूर देंगे, बट यहाँ पर आपको 40% नेगेटिव रिजल्ट भी लगन के जो शनि है वो इतने अच्छे नहीं होते, बट ये आपके लगन में ही है, लगन लोड है, तो उस वजह से आपको काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट देंगे। और शनि की जो दृष्टि वो आपके सेवन्थ हाउस पर रहेगी। सेवन्थ हाउस पर होने से आपको जीवन साथी के साथ थोड़ा सा सोच समझ कर चलना होगा। वैसे आपकी मैरिड लाइफ काफ़ी अच्छी रहेगी इस समय में और इतनी ज़्यादा नेगेटिविटी नहीं आएगी, बट आपका थोड़ा सा जो है मैरिड लाइफ में थोड़ी सी चीज़ें जो है रुकी रुकी सी महसूस होंगी और आपके रिश्ते में उतनी जो है परफेक्टनेस नहीं रहेगी, या फिर आप काफ़ी मेच्योर होंगे बट आपकी जो थिंकिंग है वो काफ़ी मेच्योरिटी दिखाएगी और आपकी पर्सनैलिटी में भी काफ़ी मैच्योरिटी होगी। इसके अलावा शनि की जो दृष्टि है वो आपके टेंथ हाउस पर रहेगी। टेंथ हाउस पर दृष्टि होने से आपको जॉब में ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, हालांकि आपको अच्छी जॉब मिलेगी, आपको काफ़ी जो है आपके कार्यों की प्रशंसा होगी, लेकिन इस समय में आप अपना जो जॉब है उसमें किसी प्रकार की कंजूसी ना करें, किसी प्रकार की काम चोरी नहीं करें। पूरी मेहनत के साथ अगर आप काम करते हैं तो आपको निश्चित रूप से नेम फेम भी मिल सकता है। शनि यहाँ पर आपको अच्छे रिजल्ट ज़रूर देंगे, बट आपको ईमानदारी से काम करना होगा। यहाँ पर अगर आप बहुत अच्छा काम करते हैं तो आपके जो बॉस हैं वो आपके कार्यों की प्रशंसा करेंगे और आपको इनाम भी मिल सकता है, कोई उपहार या पुरस्कार भी आपको उनकी तरफ से अच्छा काम करने पर मिल सकता है। या फिर अगर आपके पास कोई छोटा पद है तो बड़ा पद मिल सकता है आपको, आपका प्रमोशन हो सकता है। इस प्रकार से आप इस शनि के गोचर को, इस टेंथ हाउस पर इनकी दृष्टि को देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए हम आगे बढ़ते हैं और जो सेकंड हाउस के लॉर्ड हैं वो भी आपके शनि बनते हैं। तो शनि का ये गोचर इसी प्रकार से रहेगा जैसे हमने ऑलरेडी बात कर ली है, और ये धन के मामले में काफ़ी आपके लिए अच्छा रहेगा क्योंकि सेकंड हाउस के लॉर्ड भी शनि हैं और यहाँ पर आपको पैसे के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आप ये समझ सकते हैं कि आपको जॉब में काफ़ी जो है धन मिलेगा, जॉब की वजह से आपके पास जॉब रहेगा इस समय में। तो आपको जॉब मिलने के पूरे पूरे चांसेस रहेंगे इस महीने के दौरान। उसके बाद देखिए हम चलते हैं थर्ड हाउस में। थर्ड हाउस के लॉर्ड गुरु जो कि नीच के रहेंगे और आपके लगन में गोचर करेंगे, तो नीच के जो गुरु हैं वो आपके आपके स्वास्थ्य में थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत रह सकती है आपको, या तो मोटापा बढ़ सकता है आपका, आलस्य से बढ़ सकता है। और यहाँ से गुरु की जो दृष्टि वो आपके पंचम हाउस पे रहेगी। पंचम हाउस पे होने की वजह से संतान पक्ष को लेकर चिंता हो सकती है। आपकी एजुकेशन का कोई काम है एजुकेशन से रिलेटेड तो उसमें थोड़ी बाधा हो सकती है, रुकावट हो सकती है, या फिर आपको अपने मन के मुताबिक रिजल्ट ना मिलते हों, ऐसा हो सकता है। आपकी क्रिएटिविटी आपका उतना अच्छा साथ नहीं देगी, यानी कि आपकी जो क्रिएटिविटी है, क्रिएटिव जो स्किल है वो उतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं होगी इस समय में। और आप अपनी जो अम्यूज़मेंट, इंटरटेनमेंट की जो चीज़ें हैं उनको लेकर भी इतना ज़्यादा सीरियस नहीं रहेंगे। हालांकि शुक्र का जो गोचर है आपके पंचम हाउस में आपको थोड़ा सा प्रोटेक्शन यहाँ से देगा नीच के गुरु की दृष्टि का, और आपकी यहाँ पे जो शुक्र की वजह से जो रिजल्ट मिलेंगे उनसे थोड़ा आपको लाभ होगा, उसकी बात हम आगे करते हैं। इसके अलावा गुरु आपके बारहवें भाव के लॉर्ड भी हैं और ये आपके थर्ड हाउस के लॉर्ड भी हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सा ये लॉस भी दिखाते हैं, आपकी जो फिजिकल स्टेमिना है उसका लॉस दिखाते हैं। और यहाँ पर गुरु जो हैं उनकी दृष्टि आपकी सप्तम हाउस पर रहेगी। सप्तम हाउस पर इनकी दृष्टि होने से आपको थोड़ी सी मैरिड लाइफ में थोड़ी दिक्कत क्रिएट कर सकते हैं। हालांकि अगर आपका कोई बिजनेस है तो वो भी आपका नॉर्मल रहेगा, इतना ज़्यादा आपको उससे धन मिलेगा नहीं। इसके अलावा गुरु की, नीच के गुरु की दृष्टि आपके नाइन्थ हाउस पर रहेगी। नाइन्थ हाउस पर दृष्टि रहने से यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा भाग्य का सपोर्ट कम मिलता दिखता है। हालांकि इस हाउस के जो लॉर्ड हैं बुध, वो आपको काफ़ी अच्छा लाभ देंगे, सूर्य के साथ थर्ड हाउस में आपके गोचर करेंगे। तो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं आपके फोर्थ हाउस को। फोर्थ हाउस के लॉर्ड मंगल, मंगल का गोचर आपके लगन में रहेगा। लगन के जो मंगल हैं वो कहीं ना कहीं आपको जो है काफ़ी अच्छा लाभ दे सकते हैं, आपको प्रॉपर्टी का लाभ दे सकते हैं। इसके अलावा आपको काफ़ी अच्छा यहाँ पे जो है लाभ मिलेगा और यहाँ से इनकी दृष्टि आपके अष्टम हाउस पर भी रहेगी। अष्टम हाउस पे दृष्टि होने से आपको थोड़ा एक्सीडेंट का चांस हो सकता है। हालांकि सूर्य का गोचर मीन राशि में आपके थर्ड हाउस में होने से इस के ऊपर भी आपका थोड़ा सा प्रोटेक्शन आपको मिलता है। तो देखिए केतु आपके बारहवें भाव में रहेंगे। ये इस समय आपके लिए संन्यास लेने का, ब्रह्मचर्य की ओर जाने का या फिर आपको तंत्र मंत्र को सिद्ध करने का काफ़ी अच्छा समय ये रहेगा। तो जो लोग इस फील्ड से जुड़े हैं उनको विशेष लाभ होने वाले हैं। जो लोग सन्यासी बनना चाहते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा ये समय रहेगा। उसके बाद हम चलते हैं आपके इलेवेंथ हाउस में। इलेवेंथ हाउस में देखिए ये वृश्चिक राशि आती है आपके और ये मंगल की ही राशि है। तो यहाँ पर मंगल गुरु और शनि के साथ रहेंगे, लाभ भाव के लॉर्ड होके, तो थोड़ा सा आपको रिलीफ रहेगा। और हालांकि आपकी जो फिजिकल पावर है आप में वो काफ़ी अच्छी रहेगी, बट आपको आलस्य रहेगा उसके साथ साथ, और कहीं ना कहीं जो है आपको पैसा आता ही रहेगा। इस समय में आपको लाभ होता ही रहेगा, पैसे की तो कमी नहीं होगी, बट आपको यहाँ पे बारहवें भाव के थोड़े जो हैं रिजल्ट नेगेटिव मिल सकते हैं। गुरु का यहाँ से कांटेक्ट बन रहा है, यानी कि गुरु जो है बारहवें भाव के लॉर्ड बन रहे हैं, थर्ड हाउस के भी ये लॉर्ड हैं और ये नीच के हो रहे हैं।
इसके बाद हम चलते हैं आपके पंचम हाउस में। पंचम हाउस के लॉर्ड शुक्र हैं जो कि पंचम हाउस में गोचर करेंगे। ये आपको कोई प्रेम संबंधों में सफलता दे सकते हैं, कोई आपका नया कोई दोस्त बन सकता है बहुत ही अच्छा, और आपको जॉब में भी काफ़ी अच्छा शुक्र का जो है सपोर्ट रहेगा। आपको अपनी एजुकेशन की वजह से, आपको अपनी क्रिएटिविटी की वजह से जॉब में फ़ायदा हो सकता है। और यहाँ पर हम बढ़ते हैं एक बार फिर आगे और अब देखते हैं आपके सिक्स्थ हाउस को। सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड बुध बनते हैं और इनका गोचर आपके थर्ड हाउस में रहेगा। थर्ड हाउस में ये सूर्य के साथ रहेंगे, इनकी युति काफ़ी अच्छी रहेगी आपके लिए, कम्युनिकेशन को बहुत अच्छा करेगी। हालांकि शनि की यहाँ पे जो दृष्टि है उसकी वजह से आपका थोड़ा सा कंट्रोल भी रहेगा आपकी स्किल्स पे। तो यहाँ पर जो आपके बुध जो इस भाव के लॉर्ड बनते हैं सिक्स्थ हाउस के, उस वजह से और आपको यहाँ पे बीमारियों से, सभी प्रकार की बीमारियों से, सभी प्रकार के हम अन्य रोगों से और शत्रुओं से सावधान रहना होगा। हालांकि राहु का गोचर आपको इन सबसे दूर लेकर जाएगा और शत्रु आपके सामने पराजित होंगे। इसके अलावा यहाँ पर जो शुक्र आपके टेंथ हाउस के लॉर्ड हैं, तो मैं बता रहा हूँ कि आपको ये कोई ऐसे इंडस्ट्री में लाभ देंगे जहाँ हम फैशन से संबंधित कोई बिज़नेस करते हैं, कपड़ों का फैशन है या कोई ब्यूटी पार्लर से संबंधित कोई बिज़नेस है या गीत संगीत का कोई भी आपका कार्य है, जो जॉब है अगर आपका ऐसा, तो आपको काफ़ी लाभ मिल सकता है। इसके अलावा देखिए राहु का गोचर आपके सिक्स्थ हाउस में रहेगा। सिक्स्थ हाउस में जो ये गोचर रहेगा ये काफ़ी आपको लाभ देगा। और रोग, ऋण और शत्रु की जो बीमारी है, यानी कि ये जो समस्याएं हैं, ये आपको आपके पास भी नहीं आएंगी और काफ़ी अच्छा आपके लिए ये राहु का गोचर रहेगा। सिक्स्थ हाउस में राहु काफ़ी अच्छे माने जाते हैं, उच्च के माने जाते हैं और केतु भी वहाँ पर उच्च के हैं। तो धार्मिक ऊंचाइयों को अपनी लाइफ में स्पिरिचुअल जो हाइट्स हैं उनको छूने का भी काफ़ी अच्छा समय आपके लिए रहेगा। बुध का गोचर यहाँ पर हम बात कर ही रहे थे, तो बुध जो आपके भाग्य भाव के लॉर्ड भी हैं, भाग्य भाव पर यहाँ पर नीच के गुरु की दृष्टि है, बट बुध का गोचर काफ़ी अच्छा रहने वाला है आपके लिए और थोड़ा सा बुध की जो गोचर है उसकी वजह से आपको भाग्य के लिए सपोर्ट भी रहेगा। इसके बाद हम बढ़ते हैं आगे और देखते हैं सूर्य को। सूर्य का गोचर आपके थर्ड हाउस में रहेगा। यहाँ से सूर्य आपको कोई मैनेजमेंट का अच्छा स्किल दे सकते हैं, आपका काफ़ी अच्छा जो है नाम हो सकता है मीडिया के क्षेत्र में भी, और आपका कोई जो है काफ़ी अच्छा काम इस समय में रहेगा कोई भी कम्युनिकेशन से रिलेटेड।
तो आपके लिए ये अच्छा रहेगा इनका गोचर। हालांकि अष्टम हाउस के लॉर्ड सूर्य बन रहे हैं तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर जो मंगल की दृष्टि है उसकी वजह से कोई एक्सीडेंट वगैरह से आपको सावधान रहना होगा। इसके अलावा ओवरऑल आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो इस वीडियो में हमने बात की है मकर लगन के लिए अप्रैल 2020 का महीना कैसा रहेगा। और इस वीडियो में इतना ही। अगर आप पहली बार हमारे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहें। वीडियो वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।